हरियाणा की ओर, जहाँ सीएम के पास आएगा CID और अनिल विज से अधिकार वापस लेने का प्रोसेस शुरू हो चुका है।
जो यहाँ पर क्राइम इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट जो है वो गृह मंत्रालय के पास होता है। वैसे बहुत प्रदेश में हमेशा से ऐसा हुआ है कि सीएम के पास ये पूरा डिपार्टमेंट होता है और जो रिपोर्ट सौंपी जाती है वो सीएम को सौंपी जाती है। लेकिन अभी तक जैसे कि गृह विभाग भी है जो वो सीएम के पास होता है, लेकिन यहाँ पर गृह मंत्री और गृह विभाग जो है वो अनिल विज को दिया गया था। और साथ ही साथ यहाँ पर इसके बाद जो CID का विभाग था वो भी गृह मंत्री के पास ही था। तो उसके बाद यहाँ पर कुछ अनबन जो थी, दोनों के बीच में जो असमंजस थी, उसके लगातार कयास लगाए जा रहे थे सीएम मनोहर लाल और साथ ही गृह मंत्री अनिल विज के बीच में जो असमंजस थी वो अब यहाँ पर छटती हुई नजर आ रही है, साफ होती नजर आ रही है, क्योंकि सूत्रों के मुताबिक अब जो CID का विभाग है वो पूरी तरीके से सीएम के पास चले जाएगा। इसका प्रोसेस शुरू किया जा रहा है और इसके प्रोसेस के बाद यहाँ पर एक विधेयक बनाया जाएगा और एक नियम बनाया जाएगा और कानून में बदलाव किए जाएंगे, ड्राफ्ट तैयार किया जाएगा, जिससे उसके बाद कैबिनेट से मुहर लगेगी और फिर विधानसभा में इसे संशोधित विधेयक के रूप में पेश किया जाएगा। उसके बाद सीएम के पास से पूरा विभाग चला जाएगा। इससे पहले नौ ऑफिसर्स ऐसे थे जिनका तबादला किया गया था और अनिल विज के को बताए बिना ये तबादले जो थे वो किए गए थे, जिस पर अनिल विज नाराज भी हुए थे और उन्होंने सीएम से मांग की थी कि इन सभी का जो तबादला है उसे नहीं किया जाए, उसे रोक दिया जाए और इन्हें वापस से अपनी अपनी पोजीशंस पे रखा जाए। लेकिन इस बात को लेकर काफी यहाँ पर थोड़ा सा तनाव भी हुआ था और दोनों के बीच में मतभेद की खबरें भी आई थी, लेकिन दोनों ने ही इसे नकारा था और उन्होंने कहा था कि यहाँ पर सीएम मनोहर लाल ने कहा था कि गृह मंत्री अनिल विज जो है वो हमारे मित्र हैं और हमारे बीच में ऐसा कुछ भी नहीं है। और उन्होंने ये भी कहा था कि केवल अगर कयास लगाने की बात है तो लोग वो करते रहते हैं, तो उसको लेकर उन्होंने साफ तौर पर इन सारी खबरों को खारिज किया था। मगर अब जिस तरीके से इसे यहाँ पर अब विधेयक पास किया जा रहा है तो अब ये जो पूरा विभाग है ये पूरी तरीके से कानून में बदलाव के बाद सीएम के पास चला जाएगा और गृह मंत्रालय इससे पूरी तरीके से अलग हो जाएगा।